हम यूट्यूब चैनल पीह्च्पी ट्रेनिकवाइ डेवलपर में आपका एक बार फेसा स्वागत है विद्स आज हम डिसकस करेंगे पीचपी के अंदर डेट फंक्शन के बारे में पिच के अंदर हम डेट फंक्शन का यूज के से करते हैं और फिच स्टू के अगर आपको निकालना है सिस्टम की तो उसके लिए हम डेट फॉंक्शन को किसे अप्लाइ करें हैं हम स्टार्ट करते हैं हमने डेट फोल्डर के अंदर एक निव फाइल क्रेट करी फाइल का नाम लिखा डेट.php पीच्पी के अंदर एक अपको डेट निकालना है तो उसके लिए पीच्पी के अंदर एक इन्बिल्ट फॉंक्शन है जिसका हम यूज़ कर सकते हैं पीच्पी ने हमको एक इन्बिल्ट फॉंक्शन बना के दिया है डेट नाम से हैं date function के अंदर कुन-कुन से parameter हमें एक पिरामेटर पास करेंगे, उसमें हम पास करेंगे y, m and d, y means year, m, month, m represent करेगा month को and d represent करेगा हमारी date को. ठीक है, तो date function PHP ने एक inbuilt function बना के दिया date नाम से, उसके अंदर हमने एक पिरामेटर पास किया, उसमें y, m and हमने d पास किया, यह function हमको system की current date डिस्प्ले करके देता है, ओके, इस function का हम practical example के दुरू हम इस function को describe करेंगे, तो हमने एक फाइल जनेरेट करी date.php के नाम से, इस particular फाइल के अंदर एक छोटा सा function, छोटा सा में एक प्रोग्राम मनाते हैं, इसमें मैंने यूज किया date नाम के function का, date के अंदर हैंने single code में y, m, n, d पास किया, ओके, जब मैं इस function को echo करता हूँ, तब इसका output ब्राउजर पर क्या आएगा, y means year, current year आजएगा, current month आजएगा, end current date आजएगा, ओके, इसको हम execute करते हैं, प्रोग्राम को, जब सर्वर को हम start करें, नाव, ब्राउजर, ब्राउजर पर हमने टाइप किया, localhost, slash, folder name, folder के साम से बनाया, date नाम से, उसके अंदर फाइल बना रखिए, date.php, जब हम इस प्रोग्राम को execute करते हैं, तो हमें क्या display होगी, आज की current date, current date को display करने हैं, प्रोग्राम को execute करा, तो output के आएगा, 17, मतलब year, 02, month, and आज की current date क्या है, 8, ठीक है, तो यह उसका predefined format है, जो format हम date function के अंदर पास करेंगे, वो format हमें वापे display हो जाए, तो यह तो था, YMD के format में, बट अगर मुझे requirement है, कि यहाँ पर 17 की जगह पर 2017 आना चीए, उस case में हम क्या करेंगे, तो उस case में हम कौन सा format यूज करेंगे, उस case में हम format यूज करेंगे, उसकी, उसमें हम Y को replace करेंगे, capital Y से, पेच्वी के sensitive है, अपने small Y लिखा तो उसमें 17 प्रिंट करके दिया है, बट आप जब capital Y लिखते हैं, तब उस case में यहाँ पर ब्राउजर पर का display हो जाएगा, 2070, ठीक है, अब suppose that client की requirement क्या है, पर 02 की जगह पर उसको month चाहिए, क्या चाहिए, month, month मिन्स extinct format में आना चाहिए, suppose that January हो तो zen आना चाहिए, February हो तो fa भी आएगा, ठीक है, तो उस case में हम small Y की जगह पर जब मैंने capital Y लिखा, तब उसका output का display होगा, okay, बट अगर इमें इस format की जगह पर मैं ये वाला format यूज करता हूँ, उसमें मैंने यहाँ पर capital D लिखा, तो आज का current day display होगा, ठीक है, आज का current day display करेगा, तो यह अलग-अलग format होते हैं, यह हमको project के अंदर date किस format में print करवाना है, यह उसकी requirement के हैं, अनुसार हम हमारे format को use करें, आपने date function, predefined function है, small while लिखा, तो 17 देदेगा, तो यह था, PHP के अंदर हम current date के से display करते हैं, इस function का use हम development में भी कर सकते हैं, जब आपको किसी system की current date display करवाना है, suppose that आप online examination का project बना रहे हैं, उसमें आपको date की requirement है, तो उस case में हम किस करेंगे date function का, otherwise date का use हम multiple projects के अंदर हम इसका use करते हैं, ठीके, तो यह थी date PHP के अंदर हम कैसे display करवाते हैं, तो हम हमारे next lecture में PHP के function के बारे में describe करेंगे, कि PHP के अंदर हम function कैसे use करते हैं, function बनाते कैसे हैं, okay friends, YouTube channel PSP training में आपका बहुत-बहुत सवगत, friends, यदि गर आपको हमारे channel के आज हम से कुछ दिखने को मिले तो please आप हमारे channel को जरूर सब्सक्राइब करें and share करें, okay, thank you so much,